Well so good evening to all of you. कैसे हो आप सभी लोग मुझे बताइए, और मेरी आवाज़ आपको क्लियर आ रही है क्या, ये भी बताइए प्लीज़। आवाज़ क्लियर है? ये यस सर, आवाज़ बहुत क्लियर है, अच्छे से आ रही है, मज़ा आ रहा है। ये हुई ना बात। एक मिनट। यस आदेश, आर्यन, अच्छा लगा बेटा आपसे कनेक्ट होके। <clears throat> आज के लेक्चर ज़ीरो ज़ीरो ये हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर है और इस लेक्चर से हम शुरुआत करेंगे। तो जो भी स्टूडेंट मेरे से कनेक्टेड है प्लीज़ मैं स्टार्ट जो है थोड़ा स्लो करूँगा, आपसे बातचीत करूँगा और उसके बाद में हमारे डिस्कशन को हम आगे बढ़ाएंगे, हमारे डिस्कशन को हम आगे बढ़ाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आ, यस, पहले तो ये बताइए, ये जो आ, यहाँ हम प्लान कर रहे हैं कि एग्ज़ाम, ये IDT regular exam oriented ये कोर्स जो आप लगा रहे हैं, ये आ, यस क्या ऑब्जेक्ट से लगा रहे हो मुझे पहले ये बताइए, क्या ऑब्जेक्ट से लगा रहे हो? और सब मेरे साथ बातचीत करें, अपना इनपुट ज़रूर दे, क्योंकि यस ये कोर्स के बारे में मैं आज आपको सब जानकारी देने वाला हूँ और बहुत सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो प्लीज़ आप ज़रूर इससे रिलेटेड जानकारी दीजिएगा। <clears throat> चलिए, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ कनेक्टेड है, अपना हर स्टूडेंट अपना इससे रिलेटेड व्यू क्या है वो यहाँ पे मुझे चैट में देगा। लेकिन ये लेक्चर ज़ीरो ज़ीरो जो है, मैं आप सभी को बता दूं कि ये मैं पहला लेक्चर है और ये लाइव सेशन में ले रहा हूँ। यूट्यूब लाइव अभी कनेक्टेड हूँ हमारे यूट्यूब चैनल पे think GST think Vishal sir. लेकिन इसके बाद के सारे लेक्चर्स आपको रिकॉर्डेड सेशन में आएंगे। जो लेक्चर्स मैं यहाँ पे रिकॉर्ड करूँगा और आपको डेली बेसिस पे अपडेट करके दूंगा। ठीक है, आ, तो आपको अपडेट करके दूंगा, ठीक है। अ, मैं आपके क्वेश्चंस रीड कर रहा हूँ, तो अगेन मैं नीचे देख रहा हूँ, मतलब आपके क्वेश्चंस मैं यहाँ पे रीड कर रहा हूँ, ठीक है। तो, अ, यस, मैं आपको ये बताना चाहूँगा। चलिए सबसे पहले कोर्स के बारे में सारी जानकारी लेते हैं और इंटरेक्शन हमारा होना बहुत ज़रूरी है। मैं देख रहा हूँ कि एक दो स्टूडेंट्स जो है एक्टिवली जवाब दे रहे हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपको अगर आने वाले एग्ज़ाम में 80 प्लस चाहिए IDT में और पास होना है और मेरी बेस्ट विशेष चाहिए तो सबको यह आंसर देना पड़ेगा। जो आंसर नहीं देगा मेरी बेस्ट विशेष नहीं लगेगी। <laughs> चलो इट्स जोकिंग, ओके, पर मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ है। पर जितना इंटरेक्टिव होगा, आप अपने टीचर से जितना कनेक्ट होते हो उतना आप नॉलेज लेते हो उससे। मानते हैं कि अभी टीचरशिप यहाँ पे जो है ऑनलाइन हम कनेक्टेड है एक के साथ, यहाँ पे फेस टू फेस कनेक्ट नहीं हो पाते हैं, लेकिन जितना भी आप जहाँ बैठे हो अपनी एनर्जी के साथ मेरे साथ कनेक्ट होते हो तो डेफिनेटली आप उतना मेरे से ले पाओगे, मेरी विशेष भी आप ले पाओगे। चलिए नाउ आते हैं हमारे डिस्कशन पे। दोस्तों अभी ये जो पहला लेक्चर ज़ीरो ज़ीरो है, ये इस लेक्चर में मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि हमारा पूरा सिलेबस कैसे कवर होने वाला है, कितने दिनों में कवर होने वाला है, हम क्या-क्या नोट्स इसमें यूज़ करने वाले हैं और इस लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम में हम पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस कैसे कवर करेंगे with all analysis and etcetera. So are you ready? Yes और नो? अगर आप रेडी हो तो जोर से कहो हाउस द जोश, तो कहिए हाय सर। यस, फटाफट इसका जवाब दीजिएगा। आप जवाब दे रहे हो ना? आई डोंट नो, मुझे हाँ, आप जवाब दे रहे हो, वेरी गुड। थोड़ा हमारा स्टार्ट इसलिए स्लो रहेगा, पर मैं आगे कवर कर लूँगा, ठीक है। हाँ, ये चार्ट मेरी इसमें यहाँ बंद हो गई, मैं एक बार फिर से लगा लेता हूँ। ये हुई ना बात, आ गई आपकी चार्ट। तो शुरू करते हैं हमारा ये लेक्चर ज़ीरो ज़ीरो।
Good morning, good afternoon, good evening to all of you. तो दोस्तों ये लेक्चर ज़ीरो ज़ीरो है, इसमें मैं आपको IDT से रिलेटेड हमारा सिलेबस कैसे होगा, नोट्स हम क्या-क्या कवर करेंगे, किस तरह से कवर करेंगे और within this limited time exam oriented course जिसमें हंड्रेड परसेंट सिलेबस हमें डिस्कस करना है और एनालाइज भी करना है, वो हम कैसे कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। चलिए मैं आपको आपके सारे जो दिमाग में डाउट्स है उसका आंसर देना चाहूँगा और ये वीडियो जो है ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने फ्रेंड्स लोगों को शेयर कीजिएगा सो दैट उनको कंप्लीट अवेयरनेस हो जाए कि एग्ज़ाम ओरिएंटेड कोर्स और रेगुलर कोर्स में क्या डिफरेंस है और उसके बेस पे उन्हें आसानी होगी फॉर टेकिंग डिसीजन कि कौन से बैच के लिए आपने जाना चाहिए। चलिए आ जाते हैं हम यहाँ इनडायरेक्ट टैक्सेस से रिलेटेड uh, ये डिस्कशन पे। इनडायरेक्ट टैक्सेस अगर हम बात करें <clears throat> तो इसमें आपको दो एक्ट पढ़ने हैं और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी का एक ब्रॉड व्यू आपको लेना है। हमारे इंस्टीट्यूट ने कहा तो आपको दो एक्ट जो मेजर एक्ट है क्या पढ़ने हैं, एक है GST, goods and services tax, जो आपने इंटर लेवल पे भी पढ़ा और अभी फाइनल लेवल पे एडवांस एडवांस डिस्कशन हमें यहाँ करना है। दूसरा आपको बता दूं, सेकंड एक्ट है कस्टम्स एक्ट 1962 और तीसरा है फॉरेन ट्रेड पॉलिसी। तो दोस्तों जहां तक पहला GST है, GST में टोटल फाइव एक्ट है, CGST act, SGST, UTGST, IGST जिसे हम integrated goods and service tax कहते हैं, और GST compensation to state cess act. ये आपने इंटर लेवल पे पढ़ा होगा और डेफिनेटली अगर आप एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स लगा रहे हो मतलब आपका बेस अच्छा है और हमें हंड्रेड परसेंट सिलेबस एडवांस लेवल पे जो फाइनल लेवल पे है वो हमें अच्छे से पढ़ना है। ये मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ, ठीक है। अगर कोई ये सोच रहा है कि ये लिमिटेड आवर्स में स्क्रैच से मेरा हो जाए तो मैं उन्हें रेगुलर कोर्स सजेस्ट करूंगा। नाउ <clears throat> यहाँ जहां तक देखा जाए गुड्स एंड सर्विस टैक्स, इसमें हमें दो एक्ट डिटेल में पढ़ना है, CGST एक्ट और IGST एक्ट। क्यों? क्योंकि SGST और UTGST एक्ट जो है यहाँ पे ये एग्जैक्टली सेम टू CGST है, word to word same to CGST है। तो क्यों? क्योंकि वन नेशन वन टैक्स है, ठीक है। एक्ट के नाम अलग अलग होंगे, वह एक्ट की प्रोविजन एग्जैक्टली सेम है, इसलिए हमें CGST बहुत डिटेल में पढ़ना है, सारे सेक्शन विथ रूल्स हमें पढ़ना है, और IGST एक्ट हमें डिटेल में सारे सेक्शन विथ रूल्स पढ़ना है। चलिए दोस्तों, नाउ अब आपको मैं यहाँ बताना चाहूंगा कि आपको जो वेटेज है <coughs> सॉरी GST का जो वेटेज है आपको यहाँ पे 80 मार्क्स का वेटेज दिया गया है फॉर सीए स्टूडेंट। ध्यान से देखिएगा, 80 मार्क्स का वेटेज फॉर सीए स्टूडेंट यहाँ पे दिया गया है।
न्यू स्कीम में GST का वेटेज उन्होंने बढ़ा दिया है, सॉरी बेटा, न्यू स्कीम में GST का वेटेज उन्होंने बढ़ा दिया है। पहले 75 मार्क्स था और अब GST का वेटेज उन्होंने 80 मार्क्स कर दिया है। इंटर में भी उन्होंने GST का वेटेज बढ़ा दिया है। 80 मार्क्स के लिए आपको दो एक्ट पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और इस दो एक्ट हमें डिटेल में देखना है और हमारा टारगेट 80 में से कम से कम यहाँ पे 70 तो होना ही चाहिए। नाउ अब आपका सवाल होगा कि सर हमें एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स में नंबर ऑफ लेक्चर्स कितने लगेंगे। पहले मैं बहुत ऑनेस्टली और स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करना चाहता हूँ और वो ये कि नंबर ऑफ लेक्चर्स पे मत ध्यान देना, आवर्स पे ध्यान देना। मेरे जितने कमिटेड आवर्स है उतने कमिटेड आवर्स में मैं आपका ये जो है IDT पूरा कंप्लीट करने की कोशिश करूँगा। जैसे मैंने पहले भी आपको बताया और अभी भी आपको बता रहा हूँ, तो यहाँ पे हमारे पूरे सिलेबस का एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स में 120 आवर्स मैंने आपको कहे, plus 10 to 15 hours question and discussion, ऐसा अराउंड 135 आवर्स का हमारा यहाँ पे कोर्स रहेगा। और इतना ये सब्जेक्ट के लिए रिक्वायर्ड है, नहीं तो फिर वो जो है रिवीजन कोर्स में चले जाता है। ये रिवीजन कोर्स नहीं है, ये फास्ट ट्रैक कोर्स नहीं है, ये जो है ओके यहाँ पे रेगुलर जैसा ही पूरा कोर्स है जहाँ हम 100% डिस्कशन करेंगे। हाँ, अगर आप ये जानना चाहते हो कि रेगुलर एग्जाम ओरिएंटेड और रेगुलर कोर्स में क्या डिफरेंस है, इसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो जो है यहाँ पे think GST think Vishal sir पे ये अपलोड किया है, तो आपको डिफरेंस आवर्स ऑफ डिफरेंस का, आवर्स ऑफ डिफरेंस क्या रहेगा वो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो ये फास्ट ट्रैक से ज़्यादा है, रेगुलर से कम है। तो जिसका इंटर लेवल पे GST बहुत अच्छा हुआ है, जिन्होंने GST यहाँ पे ऑफिस में अच्छा किया हुआ है और इवन दो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं या पहली बार कभी सेल्फ पढ़ा है और उनको GST अच्छे से समझना है, तो ये कोर्स उनके लिए परफेक्ट है, ठीक है। और आप इंटर लेवल पे मेरे स्टूडेंट हो गए तो डेफिनेटली आप ये कोर्स ले सकते हो, क्योंकि इंटर लेवल पे हमने बहुत डेप्थ में डिस्कशन किया था, ये आपको पता है, बहुत ही डेप्थ में डिस्कशन किया था, ये आपको पता है। चलिए नाउ नेक्स्ट, यहाँ 80 मार्क्स दिए हैं और GST को अराउंड <clears throat> क्वेश्चन डिस्कशन के साथ 100 to 105 आवर्स लगेंगे। ओके, 100 टू 105 आवर्स यहाँ पे GST को लगेंगे, जिसमें <coughs> सॉरी बेटा, <coughs> जिसमें हम CGST as well as IGST दोनों एक्ट को कवर करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे कस्टम्स को हमारे यहाँ पे 25 टू 30 आवर्स लगेंगे।
25 टू 30 आवर्स लगेंगे, ओके, जिसमें फॉरेन ट्रेड पॉलिसी भी कवर किया जाएगा। इस तरह से आपका सिलेबस 120 आवर्स सब्जेक्ट पे डिस्कशन और 15 आवर्स क्वेश्चंस डिस्कशन, ऐसा 135 आवर्स का होगा। आई होप आपको समझ में आया होगा, और समझ में आया होगा तो जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है यस वाई टाइप कीजिएगा, मतलब मैं आगे बढ़ सकता हूँ। मेरे साथ इंटरेक्शन जरूर कीजिएगा, मेरे एनर्जी के साथ जुड़िएगा। अगर आप जुड़ गए तो इस बार हम जरूर 80 पार के बारे में सोचेंगे। तो नाउ नाउ तो ऐसा टोटल सब मिला के अप्रोक्सीमेटली 135 आवर्स का ये कोर्स होगा। आपका टारगेट इस कोर्स में भी 80 प्लस होना चाहिए, इसलिए रोज रोज लेक्चर में भाई 80% टारगेट आपका होना चाहिए। जो लेक्चर की शुरुआती मैं करूंगा एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ, और आपको ये एनर्जी मेरे साथ जुड़ना पड़ेगा, और आपको भी रोज लेक्चर स्टार्ट होते ही मेरे साथ कहना पड़ेगा पूरे मन से, तन से, दिल से, इस बार 80 पार, उसके नीचे हमें सोचना भी नहीं है। नाउ ये जो लेक्चर्स आवर्स हो गए, इसमें नंबर ऑफ लेक्चर्स मैं आपको कह दूं अप्रोक्सीमेटली आवर्स कम रहेंगे। एक लेक्चर सवा दो से ढाई घंटे का रहेगा और बिना ब्रेक का लेक्चर रहेगा। ब्रेक आप रिकॉर्डेड देखने वाले हो तो ब्रेक आपको जब लेना है तब ले सकते हो, बिना ब्रेक का सेशन रहेगा। और अराउंड जो है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर हम एक सेशन ढाई घंटे का लेके चले तो आप कैलकुलेशन कर लो, मतलब 135 डिवाइडेड बाय ओके 2.5 यानी अराउंड 54-55 सेशंस आपके इसमें कवर किए जाएंगे। ठीक है, एक दो सेशन कम ज़्यादा, लेक्चर कम ज़्यादा हो सकते हैं, पर आवर्स की मैं पूरी कोशिश करूँगा। ठीक है, 135 आवर्स। दूसरा आपका एक सवाल यहाँ पे आ सकता है कि सर ये जो सेशंस लिए जा रहे हैं ये सेशंस रिकॉर्डेड मोड में या लाइव मोड में हो गया? ये सेशंस रिकॉर्डेड मोड में होगा। हाँ, GST, अब मैं मेरी प्लानिंग कैसे कर रहा हूँ तो बताता हूँ। मेरा IDT रेगुलर बैच मॉर्निंग में सवा तीन घंटा चल रहा है, ठीक है, उसके इमीडिएट बाद आपके सेशंस मैं रिकॉर्ड करूंगा और आपके सेशंस रिकॉर्ड करके, यानी मेरा टाइमिंग ऐसा रहेगा कि मॉर्निंग सेवन टू टेन वो रेगुलर बैच चल रही है और उसके बाद में टेन टू ओके या आगे आपकी रिकॉर्डिंग करूंगा। ओके, अब ये दोनों रिकॉर्डिंग सेम डे होगी, पर आपको जो लेक्चर्स दिए जाएंगे वो रिकॉर्डेड सेशंस में दिए जाएंगे। अब ये रिकॉर्डेड सेशंस क्यों कह रहा हूं मैं कि यहाँ पे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स जो मेरे रेगुलर बैच के लाइव सेशंस के रहते हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट का डिस्कशन जो एनालिटिकल डिस्कशन है सेम रहता है। इसलिए एनालिटिकल डिस्कशन जो है यहाँ पे ओके, जहाँ तक देखा जाए तो दोनों बैच में सेम यूज किया जाएगा। लेकिन जैसे मैंने आपको डिफरेंस बताया कि ये बैच एग्जाम ओरिएंटेड है, स्पेसिफिक एग्जाम ओरिएंटेड के हिसाब से ही रिकॉर्ड की जाएगी। रेगुलर बैच में बहुत सी बार हिस्ट्री बताता हूँ, ओके सेक्शन क्यों आया हो, बहुत सी प्रैक्टिकल ऑफिस की केसेस डिस्कस करता हूँ। वो एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स में जहां रिक्वायर्ड है वहां डिस्कस किया जाएगा। वहां क्वेश्चन डिस्कशन ज्यादा है, तो आपके क्वेश्चन डिस्कशन जितना आपको कॉन्सेप्ट समझने के लिए रिक्वायर्ड है उतना क्वेश्चन डिस्कशन आपके साथ रहेगा। बाकी का एक्स्ट्रा क्वेश्चन डिस्कशन आपको मेरे क्वेश्चन या डिस्कशन के वीडियो में डाल दूंगा, उसमें आपको करना पड़ेगा। और मैं यहाँ पे जीनी बुक भी आप आपको बताऊंगा, जीनी बुक बताऊंगा, उसमें आपको करना पड़ेगा। इसलिए जो भी स्टूडेंट्स ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स लगा रहे हैं, मेरे साथ क्लास होने के बाद कम से कम एक से डेढ़ घंटा आपको मेरे साथ एफर्ट करना पड़ेगा, आपको मेरा दिया हुआ होमवर्क कंप्लीट करना पड़ेगा। जैसे कुछ चार्ट्स मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, रेगुलर कोर्स में वो चार्ट्स मैं ड्रॉ करवाता हूँ, पर आपके कोर्स में वो चार्ट मैं पूरा word to word similar explain करूंगा, लेकिन वो चार्ट जो है यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा और वो स्क्रीनशॉट लेके आपको ड्रॉ करना पड़ेगा। मतलब आपको क्लास के बाद जो जो मैंने आपको होमवर्क दिया, क्वेश्चन का होमवर्क दिया, चार्ट का होमवर्क दिया, वो जो है आपको यहाँ पे घर पे करना पड़ेगा। इसका फायदा आपको क्या होगा? इसका फायदा ये होगा कि आप क्लास के बाद अगर वो पढ़ लो और वो होमवर्क करो तो डे टू डे बेसिस पे आपका कंप्लीट अच्छे से रिवीजन हो जाएगा, पढ़ा हुआ याद रहेगा। कोई डाउट्स हो गए तो आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो, Telegram ग्रुप में कनेक्ट हो सकते हो, मैंने डाउट का ऐप दिया है उसमें कनेक्ट हो सकते हो, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। और सेल्फ स्टडी जब आप मेरे साथ एक से डेढ़ घंटा करोगे तो बॉस मैं आपको कहता हूँ सेल्फ स्टडी से सेल्फ स्टडी से कोई दूसरी अच्छी स्टडी नहीं है। और आप मेरे साथ कंपलसरी कनेक्ट रहोगे। जो स्टूडेंट मेरे साथ कनेक्ट नहीं रहना चाहता डे टू डे बेसिस पे, मेरी रिक्वेस्ट है कि ये कोर्स फिर वो ना लगाए, वो रेगुलर में जाए। ये कोर्स उन्हीं सीरियस स्टूडेंट्स के लिए है, वही डिटर्मिनेटिव स्टूडेंट्स के लिए है, वही डिसिप्लिन स्टूडेंट के लिए है, ओके, जो यहाँ मेरे साथ कंटिन्यू रह, रहना चाहता है। क्या आप ये सब क्वालिटी रखते हो? अगर आप ये क्वालिटी रखते हो तो ये कोर्स आपके लिए परफेक्टली फिट है, जिसमें हम 100% डिस्कशन करने वाले हैं। यस और नो? अगर ये क्वालिटी रखते हो तो यहां पे टाइप कीजिए yes sir we are discipline student, D type कीजिएगा। मैं आपसे आज ही डिटर्मिनेशन चाहता हूं, आज ही डिटर्मिनेशन चाहता हूं, यस और नो तो डी टाइप कीजिएगा। तो इस तरह से हम चार्ट लिखने का टाइम सेव करेंगे, क्योंकि मुझे डिस्कशन पूरा लेना है। हम जहां रिक्वायर्ड है वहां हिस्ट्री देखेंगे, जहां ओके, यहाँ पे ऑफिस का केस स्टडी का डिस्कशन रिक्वायर्ड है, वहां हम डिस्कशन करेंगे। डन। तो इस तरह से इसमें आवर्स सेव किए गए बिना डिस्कशन को, जो आपको 100% सिलेबस कवर करना है उसको सैक्रिफाई किए हुए। डन। चलिए, तो आपका टारगेट इस बार 80 पार इसमें होना चाहिए। दूसरी बात अगर हम यहां करें तो सर हमें नोट्स कैसे मिलेगी हमारे इसमें? खास और अच्छी बात यह है कि रेगुलर बैच और आपके बैच की नोट्स सेम है। रेगुलर बैच और आपके बैच की नोट्स सेम है, ठीक है, इसलिए दोनों में कोई फर्क तो रहेगा नहीं। और रेगुलर नोट्स GST के वैसे, अब ध्यान से सुनो, वैसे GST का आपको एक मॉड्यूल ही रहेगा, वैसे तो एक मॉड्यूल रहेगा, और कस्टम्स का एक मॉड्यूल, कस्टम और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी मिला के एक मॉड्यूल रहेगा। सर आपने तो दो लिखे थे, फिर इसको वन क्यों किया? वो रेगुलर बैच में मैंने बाद में बता दिया कि एक मॉड्यूल रहेगा। लेकिन अब मैं आपको इसके रिलेटेड बताना चाहूंगा, ये रेगुलर मैट जो है हमारे आईसीएआई के न्यू स्कीम के हिसाब से कंप्लीटली बनाया जा रहा है। मतलब मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि आपने ये पढ़ लिया, आपको इंस्टीट्यूट का मटेरियल नहीं पढ़ने की जरूरत है। आप ये मैट आने के बाद कंपेयर कर लेना बॉस, मैंने हर चीज इस मैट में कवर की है जो हमारे आईसीएआई के मटेरियल में इंपॉर्टेंट है। आप वर्ड टू वर्ड कंपेयर कर लेना, आपको कुछ भी कमी नहीं लगेगी। दूसरी बात, इस बार का मटेरियल मैं पूरा नया बना रहा हूँ, पूरा नया बना रहा हूँ। Pictorial presentation point wise manner में, नहीं दिख रहा होगा तो भी समझ लो, पॉइंट वाइज मैनर में ले रहा हूँ। स्पेसिफिक, ओके, जो लीगल जॉर्गन्स होते हैं, ओके, बहुत सारा एक्सप्लेनेशन मटेरियल में होता है, उसको सभी एक्सप्लेनेशन को ध्यान में रखते हुए, सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए बहुत अच्छे नोट्स बना रहा हूँ पॉइंट वाइज मैनर में। सो दोस्तों, अब ये पॉइंट वाइज मैनर में जो नोट्स बनाने को मुझे टाइम लग रहा है, कभी कभी क्या होता है, मैं मैं जो भी आज आपसे बात करूंगा बिंदास और ऑनेस्टली बात करूंगा, आप मेरे से समझ लेना, क्योंकि मैं बहुत बिलीव करता हूं truth and transparency is very important between student and teacher. Okay, और मैं आपके साथ जो है मैं कर रहा हूं वो सारी बातें आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। ओके ओके, वो सारी बातें मैं करना चाहूंगा। नाउ नेक्स्ट, अभी क्या हो रहा है, जैसे मैं डेली बेसिस पे बिल्कुल, क्योंकि इंस्टीट्यूट का मॉडल जो आया वो मॉडल अराउंड अप्रोक्सीमेटली 20-25 सितंबर के बीच में आया। अब इंस्टीट्यूट ने मॉड्यूल ही डीटी का पहले इशू कर दिया और IDT का बहुत लेट इशू किया। और मैंने बहुत, मैं क्लियर थॉट में था कि भाई मॉड्यूल आने के बाद मैं कंप्लीट अपनी नोट्स मॉड्यूल बेस बनाऊंगा, क्योंकि पिछले कुछ एग्जाम में ओके जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं प्लस जो आपको असेस किया जा रहा है, इंस्टीट्यूट अपने मैट के बेस पर आपको बहुत ज़्यादा असेस कर रही है। इसलिए ओके मैंने ये सोचा कि जैसे ही मटेरियल आएगा मैं अपनी नोट्स अपनी न्यू स्कीम के हिसाब से बनाऊंगा। अब मॉड्यूल अभी भी ओके पूरा नहीं आया हुआ है, यानी चार टोटल मॉड्यूल्स आने वाले, उसमें से तीन आए हैं। अब पहला मॉड्यूल आया, फिर वो पूरा स्ट्रक्चर डिजाइन करने के लिए, भाई मैं मानता हूं कि मुझे यहाँ पे अराउंड 22 साल का एक्सपीरियंस है, लेकिन बेटा हर चीज को आपके हिसाब से मोल्ड करने के लिए मैं भी इंसान हूं, मुझे भी टाइम लगता है। मुझे ये देखना है कि आपको समझेगा कैसा। अगर मैं अपना GST का नॉलेज शेयर करूं तो मुझे एक पेज भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको किस मोल्ड में अच्छे से समझ में आएगा, किस एग्जाम्पल में, किस पॉइंट्स में अच्छे से समझ में आएगा, इसके लिए मुझे बहुत सोचना पड़ता है। और ये चौथा ईरा है, मैं आपको बता दूं, ओके ये चौथा ईरा है, मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि यस, ध्यान से सुनिएगा, ये ये आपसे ये कहना चाहता हूं कि मैंने 2003 भी देखा है, तब राइटिंग नोट्स है, फिर कलर पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन, फिर यहाँ पे आज आपको किस तरह से नोट्स है, ये ये चौथे हीरे में आया हूँ और उस तरह से जैसे आपको चाहिए वैसे बना रहा हूँ। एक एक पेज बनाने को मुझे यहाँ 45 टू 50 मिनट्स लग जाते हैं। उसको आपको इजी वे में कैसा समझे, ये स्क्वीज करने को, ये ओके यहाँ पे फिक्स करने को, ये यहाँ पे पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन के साथ मैं क्या कहना चाहता हूँ वो आपको समझने के लिए। तो दोस्तों नोट्स को टाइम लग रहा है। मैं दिन भर में सच कहूँ तो 10-12 पेज बना पाता हूँ, पर ऐसा बनाऊंगा ना कि आपको एक लाइन में समझ में आ जाए कि लॉ कहना क्या चाहता है। इसलिए मॉड्यूल एक ही है, अराउंड 350-400 पेजेस का GST का मॉड्यूल बनेगा, कस्टम्स का 120-130 पेजेस का बने बना हुआ है और एफटीपी। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो मैं अभी जो है आपको नोट्स पूरा कंप्लीट नहीं भेजने वाला हूँ, मैं मॉडल वाइज भेजने वाला हूँ। जैसा ये पहला मॉडल है, इसमें 124 पेजेस कंप्लीट हुए, मैंने भेज दिया, क्योंकि मुझे साथ साथ में पढ़ाना है भाई, बैच को लेट तो नहीं करना है, साथ साथ में पढ़ाना है। 124 पेजेस बने, मैंने आपको भेज दिया, ठीक है। ऐसे और 100 पेजेस बनेंगे, मैं आपको भेज दूंगा, लेकिन आपको इसको एक मॉडल बनाना है। हाँ, जो ये क्लास बाद में करने वाला है, दो महीने बाद, ढाई महीने बाद, ऐसे नमूने आएंगे <laughs> जो एग्जाम के टाइम जगेंगे और उनको अब टाइम लिमिटेड है, और मेरा सब्जेक्ट तो सबसे आखिरी में करते हो आप, ओके, तो वो आएंगे जनवरी फरवरी में, तो जहाँ तक देखा जाए उनको कंप्लीट एक मॉडल बाइंड करके मिल जाएगा।
पर जो अभी मेरे साथ लाइव कर रहे हैं, लाइव मतलब डेली बेसिस पे कर रहे हैं, रिकॉर्डेड कर रहे हैं, तो वो स्टूडेंट यहाँ पे उनको पार्ट पार्ट में शिपमेंट आएगी। फिर आपने क्या करना है, आपने करना है सारे इसको स्पाइरल बाइंडिंग कर लेना है और एक ही मॉडल बना लेना है। ये बात समझी क्या? समझी होगी तो रेगुलर नोट्स का मॉडल जो मैं आपको देना हो, इसके लिए वन टाइप करो, इसके लिए वन टाइप करो, जितने भी स्टूडेंट मेरे साथ कनेक्टेड है वन टाइप करो। अरे भाई हाँ या ना, समझी कि नहीं समझी? ठीक है। <clears throat> हाँ, अब आपको एक सवाल होगा कि सर GST मॉड्यूल अभी तक नहीं मिला, डिस्पैच सब हो चुके हैं और आपको आने वाले तीन चार दिन में मॉड्यूल आ जाएगा। तब तक आपके लॉगिन में मैं पीडीएफ देने वाला हूं, तो ये लॉगिन में पीडीएफ ओके कैसे एक्सेस करना उसके बारे में बताऊंगा। मुझे आपको कोऑपरेट करना पड़ेगा, ये एक टीचर की रिक्वेस्ट आपको है। क्यों? क्योंकि मैं ये आपको आ, आ, आपके लिए कर रहा हूँ, मैं नोट्स कंप्लीटली रिफॉर्म कर रहा हूँ, हमारे न्यू स्कीम के हिसाब से बना रहा हूँ और मुझे टाइम लग रहा है बॉस, लेकिन ये टाइम जो मैं डाल रहा हूँ वो आपको आपके लिए डाल रहा हूँ कि आपको पढ़ने में बहुत आसानी हो। और ये हमारा एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स जो यहाँ पे मैं पहली बार डिज़ाइन किया है, ये सक्सेसफुली कंप्लीट हो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ। इसलिए हो सकता है कि आपको इन बिटवीन मैं पीडीएफ आपके लॉगिन में दूं और आपको उसकी जिरोक्स निकालना पड़े, निकालनी पड़ेगी अगर अभी क्लास मेरे साथ करना है। अगर आपको क्लास दो महीने बाद करना है तो फिर निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। अब आपके सवाल और आ सकते हैं, लेक्चर्स अराउंड कब तक कैसे अपलोड हो सकते हैं, तो मैं उसके बारे में आखिरी में बात करूंगा। मुझे थोड़ा आप जो है यहाँ पे ये क्वेश्चन दोबारा पूछ लेना। ओके चलिए, उसके बाद में ये जो मॉडल है अराउंड आपको थ्री टू फोर शिपमेंट्स में आ सकते हैं। जब सारे मॉडल आ जाएंगे तो मैं Telegram ग्रुप में अपडेट कर दूंगा आपको कि सब कंप्लीट हो गए हैं। ओके, आप उसको स्पाइरल बाइंड करेंगे, पर थ्री टू फोर शिपमेंट में मैं पूरी कोशिश करूंगा ओके आपको सारे मॉड्यूल दे सकूं। उसके बाद में आते हैं क्वेश्चनर। सर ये क्वेश्चनर क्या होता है? ये बेटा स्कैनर होता है, जैसे ये कस्टम्स का क्वेश्चनर बनाया हुआ है। ओके, तो ये बेटा स्कैनर होता है यहाँ पे। ओके, ये स्कैनर होता है। अब ये क्वेश्चनर क्यों मैंने डिजाइन किए हैं? क्योंकि हम कॉन्सेप्ट तो पढ़ लेंगे, पर कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, क्या पूछे जाते हैं, ओके, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। वो रियल असेसमेंट होता है, कॉन्सेप्ट समझना और क्वेश्चन के हिसाब से उसको डालना, ये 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 रियल असेसमेंट होता है और ये रियल असेसमेंट हमें यहाँ करना है।
तो अब जब हम रेगुलर कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, रेगुलर कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मेरे क्वेश्चनर में है, जो जरूरी है हमारे साथ डिस्कस करना एग्जाम के हिसाब से, वो क्वेश्चनर से हम डिस्कस करेंगे। अब ये क्वेश्चनर मेरा कैसा होगा, मैं आपको यहाँ स्क्रीन पे उसका डिजिटल कॉपी लेकर समझाता हूँ। चलिए अब देखिए बेटा, यहाँ पे क्वेश्चनर की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे डिजिटल कॉपी मैं ओपन कर रहा हूँ हमारे क्वेश्चनर की। इसे मैं स्मार्ट जीनी बुक डिजिटल बुक कह रहा हूँ। ये स्मार्ट जीनी डिजिटल बुक की लिंक आपको आपके लॉगिन में दी जाएगी, तो ये लिंक आपको आपके लॉगिन में दिया जाएगा और ये जो लिंक है ये कभी भी एक्सेसिबल है और ये टाइम टू टाइम एग्जाम के हिसाब से अपडेट होती है, जिसके कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं, आपने जो फीस दे दी उसमें ओके ये रहेगा। और ये जहां तक मैं जानता हूं, मेरे वर्ड्स में वो ताकत है जो मैं अभी बोल रहा हूं कि इंडिया में ये जो CA C S C M A course में फर्स्ट टाइम ऐसी डिजिटल बुक मैंने बनाया है। वैसे वी स्मार्ट पायनियर हर बात में रहा है, मैं तारीफ नहीं कर रहा हूं, पर हाँ मैं जो बोल रहा हूं मेरे वर्ड्स में ताकत है इसलिए बोल रहा हूं। ये कलर पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन 2013 में मैंने स्टार्ट किया। कलर बुक तो पहले भी थी, पर 13 में विद पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन मैंने स्टार्ट किया। ये wall chart concept, chart book concept मैंने स्टार्ट किया जो आज आप देखते हो। ओके, और ये तब से लिगेसी चलते आ रही है और आज तो वो जनरल हो गया है। और इंडिया में ओके चीज़ें जनरल होने में बहुत कम टाइम लगता है, पर ये इसमें हम पायोनियर रहे। और ये स्मार्ट जीनी डिजिटल बुक जो है, ओके ये स्मार्ट डिजिटल जीनी बुक ओके अभी तक मैं दो साल से यूज कर रहा हूं, अभी तक किसी को नहीं जमी, पर मैं आपको देने वाला हूं और स्पेशली क्वेश्चनर की देने वाला हूं। नाउ यहां जहां तक देखा जाए, सबसे पहले ओके जैसे मैंने चैप्टर वाइज ये जीनी बुक अलग किया है, आप अगर इसको डिजिटल बुक की लिंक आपको मिल जाएगी, ये फ्री रहेगी, आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। ये जीनी बुक के बेनिफिट्स क्या है? जीनी बुक के बेनिफिट्स ये है कि आप अगर फिजिकल कॉपी तो आपको मिलने ही वाली है नो डाउट, लेकिन आप अगर ट्रैवलिंग में हो, आप अगर बाहर गए हो, आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है, ओके कहीं पे भी हो तो आप एक्सेस करो और पढ़ना शुरू कर दो। अपने मोबाइल में एक्सेस कर सकते हो, अपने लैपटॉप में एक्सेस कर सकते हो। और मेनली आपको क्वेश्चन ही पढ़ना है, मैं फ्रैंकली कहता हूँ, कॉन्सेप्ट समझने के बाद जितना ज़्यादा प्रैक्टिस आप क्वेश्चन पे करोगे उतने मार्क्स आप स्कोर कर पाओगे। तो ये इसमें मैंने डिज़ाइन कैसे किया है, इसमें मैंने डिज़ाइन ऐसे किया है कि हर कॉन्सेप्ट पे ये जीनी बुक पुराना है, नया बनना चालू है, ये पुराना सिर्फ एग्जाम के लिए यूज़ कर रहा हूँ। प्लीज़ छोटी छोटी बातों व्हाट्सअप मत करना, सर इसमें तो इतने क्वेश्चन दिख रहे हैं, आपकी जीनी बुक में तो इतने, अरे सर बैच नहीं हो रहा है, व्हाट्सअप कर दिया भाई साहब। ओके ये जो लास्ट बैच का जीनी बुक है उसका रेफरेंस लेके डिजिटल बुक अभी मेरे पास वही है, क्योंकि नहीं तो बन रही है। तो ये उसका रेफरेंस लेके मैं आपको बता रहा हूँ। नाउ ये जो चैप्टर है, ओके, ये चैप्टर में मैंने कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चंस दिए हैं। उसके बाद में वो क्वेश्चन का बहुत अच्छा यहाँ पे सेग्रीगेशन दिया हुआ है। जैसे ICAI मटेरियल में कितने क्वेश्चंस है, जो आपका न्यू ICAI मटेरियल है उसमें, उसके बाद में examination questions, RTP mock test paper questions और मेरे बनाए हुए क्वेश्चंस, ऐसे मैंने बाइफर्केट करके दिया है। ये बाइफर्केशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद में अगर हम नेक्स्ट देखें तो ये जो डिजिटल बुक है, वाह क्या फील है। ओके, टर्न होने का भी फील है। ये डिजिटल बुक में मैं यहाँ जब आप पढ़ोगे, सेल्फ पढ़ोगे, ओके, इसमें से कुछ क्वेश्चंस हम क्लास में डिस्कस करेंगे, कुछ क्वेश्चंस जो है आप आप पढ़ोगे। अब यहाँ पे जब आप पढ़ोगे तब ऐसा लगा कि यार ये सर ने पढ़ाया था पर ये समझ में नहीं आ रहा है, काश अगर सर आके यहाँ पे ये क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर दे तो कितना अच्छा होगा, मजा आ जाएगा। भाई साहब डरो मत, मैं आपके साथ हूँ। क्या करना, ये ओके जो डिजिटल बुक की लिंक मिलेगी ये यहाँ पे ओके क्लिक वीडियो, जो जो क्वेश्चन के बाजू में क्लिक वीडियो है वहां का आप कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन तो इजी होते हैं, जहां डिफिकल्टी होती है वहीं मैं ये असिस्टेंस देता हूं। तो आपने कुछ मत करना, क्लिक वीडियो दबा देना। क्लिक वीडियो दबाते उस क्वेश्चन का आंसर देने में आ जाओगा। देखो मैं आपके साथ हूं, अगर आप डिसिप्लिन में डेली बेसिस पे मैंने जो पढ़ाया, जो एनालिसिस किया, डेली बेसिस पे आप पढ़ने को रेडी हो तो मैं आपके साथ हूं। और दोस्तों देखो ये बस वीडियो प्ले करो, चलो वो उसका क्वेश्चन का डिस्कशन करने में आ गया आपके साथ। ये एग्जाम के आधी घंटे पहले तक मैं आपके साथ हूं और इस तरह की डिजिटल बुक क्लिक पे वीडियो जो है आपको फर्स्ट टाइम यहाँ पे मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। अभी भी क्यूआर कोड बेस आती है, लोगों को ये डिजिटल बुक नहीं जमा, क्यूआर के क्यूआर बेस आ गया है, वो तो स्कैन करो फिर जाओ, यहाँ तो क्लिक करो आप जा सकते हो। तो ये डिजिटल बुक आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों आई होप आपको ये क्वेश्चन है ओके यहाँ पे समझ गया होगा किस तरह से मिलेगा। इसकी फिजिकल कॉपी भी मिलेगी, साथ साथ में आपको जो है ये डिजिटल बुक भी दी जाएगी जिसमें वीडियो भी रहेगा, और साथ साथ में चैप्टर वाइज क्वेश्चंस के वीडियो, ओके यानी इस चैप्टर के सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियो है ओके उसका भी लिंक मैं आपको दे दूंगा। या क्या है, स्पेसिफिक क्वेश्चन पे डिस्कशन है, ये सबसे ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि हर इसका वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, जहां आपको ज़रूरत है वहां वीडियो क्लिक करो, अच्छा है। पर अगर किसी स्टूडेंट को ऐसा कि भाई आज मूड हो रहा है, आज क्रिकेट मैच देखने का मूड नहीं हो रहा है, आज जो है ना ओके मैं सर का वीडियो देखने का मूड हो रहा है और बस सर ओके हाँ बोलते रहे, मैं क्वेश्चन के आंसर सुनता रहूँ, तू बात करे मैं सुनूँ, मज़ा आ जाएगा, ओके तू बोलती रहे मैं सुनता रहूँ, तू बोलती रहे मैं सुनता रहूँ, ओके ऐसा किसी का मूड होगा तो डेफिनेटली जहाँ तक देखा जाए तो यस बेटा ओके यहाँ पे मैं चैप्टर वाइज क्वेश्चन के कंप्लीट वीडियो भी डाल दूंगा क्वेश्चंस के, सो that आपकी कंटिन्यूअस रिवीजन हो मेरे कोर्स के साथ। अगर आपका सिलेबस खत्म हो जाता है तो भाई साहब इससे अच्छा और क्या बात है। ओके नाउ नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे ले <clears throat> तो मैं आपके साथ हूँ, डरने की कोई बात नहीं। नेक्स्ट में वापस हमारे डिस्कशन पे आ जाते हैं। ये बात हुई हमारी क्वेश्चन की। अब आ, एक सवाल मैं भूल गया पर मैं यहाँ लेना चाहता हूँ कि सर हम स्टार्ट किससे करेंगे? हम GST से स्टार्ट करेंगे, हम कस्टम्स बाद में लेंगे। ओके, हम GST से स्टार्ट करेंगे। जैसे आ, मैंने आपको बताया कि रेगुलर बैच का GST चालू है, तभी के तभी मैं आपके बैच का GST का ओके पूरी रिकॉर्डिंग कंप्लीट कर दूंगा और फिर सेम डे इवनिंग में आपका लेक्चर अपलोड कर दूंगा। आपका लेक्चर रात को आठ बजे तक अपलोड हो जाएगा, उसके हिसाब से आपने प्लानिंग करना है। रात को आठ बजे तक लेक्चर अपलोड कर दिया जाएगा, कोशिश पूरी करूंगा कि रात को आठ बजे तक अपलोड हो जाए। ओके, और आपको प्लानिंग करना है। चलिए, ये बात हमने यहाँ पे देखा। Okay, regarding to question sir MCQs आते हैं। यस बेटा, आपको 30% एमसीक्यू रखे हैं, मतलब 30 मार्क के एमसीक्यू आएंगे, जिसमें 24 मार्क्स के GST के आएंगे और 6 मार्क के कस्टम्स और एफटीपी पे आएंगे। तो सर एमसीक्यू की प्रैक्टिस कैसे होगी? हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एमसीक्यू की पीडीएफ मैंने आपको अपने लॉगिन पे दिया है, उसका मैं फिजिकल कॉपी नहीं देता हूँ, पीडीएफ देता हूँ। तो वो पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है और एमसीक्यू की प्रैक्टिस करनी है। हाँ, अब मैं आपकी साथ एमसीक्यू का डिस्कशन कैसे करवा के लूंगा? मोस्टली संडे को, पहला संडे छोड़ के नेक्स्ट संडे से मैं आपकी टेस्ट लूंगा और टेस्ट में मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस है, जो एग्जाम के एमसीक्यू है, टेस्ट में डालूंगा। अब वो टेस्ट में डालने के बाद आपको सॉल्व करना पड़ेगा, तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और वो एमसीक्यू फिर ओके टेस्ट का वीडियो मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस कर लूंगा। इसलिए ओके, जो अभी एग्जाम ओरिएंटेड बैच पे रिकॉर्डेड बैच दे रहा हूँ, तो मोस्टली सैटरडे और संडे मैं टाइम फिक्स करके आपको बताऊंगा। सैटरडे और संडे में आऊंगा जूम सेशन में और जूम सेशन में आपसे कनेक्ट होगा, जिसमें हम टेस्ट का पेपर जो है वो डिस्कस करेंगे और मैं आपसे कनेक्टेड भी रहूंगा। तो ऐसा मत समझिएगा कि मैं ओके आपसे कनेक्टेड नहीं रहूंगा, रहूंगा, ठीक है। तो उसका आप टेंशन मत लीजिए। ओके, आपके जो भी अगर कोई डाउट्स हो गए तो वो हम जूम सेशन में हमारा डिस्कशन होने के बाद वो जो है डाउट्स भी ले लेंगे। पर ये जो जूम सेशन रहेगा लूगा, ये हमारे आवर्स का टाइमिंग नहीं रहेगा, ये अलग रहेगा। और ये जूम सेशन की लिंक, जो जो भी लिंक है यूट्यूब पे डाल के आपके लॉगिन में उसकी प्लेलिस्ट बना के डाल दूंगा। ओके, तो सर ये लॉगिन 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 क्या है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। ओके, उसके बारे में भी बात करेंगे, लॉगिन कहाँ से होगा। नाउ अब आपका एक सवाल आएगा कि सर आपने अगर टेस्ट पेपर की बात निकाली है, ओके, तो उससे रिलेटेड थोड़ा बताओ ना, आगे हम कवर करेंगे। चलिए पहले इसको कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चनर के आपको दो GST की बुक आएगी, एक कस्टम्स का बुक आएगा। ये भी शिपमेंट में, क्योंकि अभी अपडेशन चालू है सब कुछ, तो ये भी आपको पार्ट पार्ट में अभी फिलहाल जो मेरे साथ डेली बेसिस पे कर रहे हैं उनको पार्ट पार्ट में आएगा। बाद में जो दो महीने बाद लगाएंगे ओके उनको तो पूरा एक साथ आ जाएगा। उसके बाद में अब देखो बेटा, क्वेश्चनर होने के बाद मेरी एक चार्ट बुक बनती है।
ओके, ये जो चार्ट बुक होती है ये इस टाइप की चार्ट बुक होती है बेटा, ये इस टाइप की चार्ट बुक होती है। अब ये चार्ट बुक इसलिए यूज होती है कि जैसे कॉन्सेप्ट आपने रेगुलर नोट्स तो पढ़ ली, पर इसको समराइज करने के लिए एग्जाम के स्पेशली एक डेढ़ महीना पहले पूरा चैप्टर कवर हो जाए और वो पूरा चैप्टर कवर होके जैसे एक एक पेज में इसमें मैंने चैप्टर कवर किया हुआ है, एक एक पेज में चैप्टर कवर किया है। और इंटर के आप मेरे स्टूडेंट हो गए तो मैंने इंटर में भी आपको दी थी चार्ट और चार्ट बुक। तो जहाँ तक देखा जाए ये चार्ट बुक से आपका बहुत अच्छे से फास्ट रिवाइज हो जाता है। ओके, और ये चार्ट बुक रिवीजन के वीडियो भी मेरे यूट्यूब पे आते हैं जो टोटली फ्री होते हैं, तो आप मेरे भी यूट्यूब के साथ देख सकते हो, जो जनरली मई अटेम्प्ट के लिए, क्योंकि इस बार अटेम्प्ट पोस्टपोन होने के भी चांसेस हो सकते हैं, इलेक्शन है, इसलिए जून में अटेम्प्ट जा सकता है। तो एग्जाम के दो महीने पहले, ओके, दो ढाई महीने पहले ये चार्ट बुक के रिवीजन वीडियोस ओके हर वीक में दो तीन चैप्टर वाइज रिवीजन के आ जाते हैं, तो आप ये रिवीजन वीडियोस देख सकते हो। ओके, तब और साथ साथ में आप क्वेश्चनर देख लो, यानी जब आप सेकंड रीडिंग करोगे तो ये चार्ट बुक और क्वेश्चनर अगर आप ये देख लेते हो तो आपको रेगुलर बुक भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप ये चार्ट और क्वेश्चनर के बेस पर भी अच्छे से रिवाइज कर सकते हो, क्योंकि मेरे चार्ट्स कॉम्प्रहेंसिव चार्ट्स होते हैं। ओके, मेरे चार्ट्स कॉम्प्रहेंसिव चार्ट्स होते हैं। नाउ नेक्स्ट बेटा, जहां तक देखा जाए ये हमने चार्ट और एक वॉल चार्ट होता है। वॉल चार्ट मतलब ऐसे बड़े चार्ट्स होते हैं लाइक दिस। अगर हम बात करें तो वॉल चार्ट्स ऐसे बड़े चार्ट्स होते हैं। ये बड़े चार्ट में पांच छह चैप्टर एक साथ कनेक्ट करके ये वॉल चार्ट्स बनाए जाते हैं। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है वॉल चार्ट का कि ये वॉल चार्ट आप वॉल पे लगा दो, इससे आप सब्जेक्ट से कनेक्टेड रहते हो, आपको फ्लो पता रहता है कि भाई कैसा फ्लो जा रहा है, क्या जा रहा है, ये कंप्लीट फ्लो आपको पता रहता है। क्योंकि कैसा है, बार बार देखने से मेमोरी के कनेक्शन जुड़ते हैं, आपने कभी फील किया होगा। और वॉल पे तो जैसा मैं यहाँ पे आपका ओके चार्ट ड्रॉ करूंगा, जैसे हमारी स्टेप्स क्या होगी, जब मैं रेगुलर क्लास में स्टडी मैट में, तो यहाँ आपको हर सेक्शन के चार्ट्स जो है स्क्रीन पे दूंगा, आपको स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा और वो स्क्रीनशॉट लेके आप जो है बाद में घर पे ड्रॉ करोगे। सेक्शन के चार्ट होते हो ओके जो आपने बनाया वही चार्ट्स को कनेक्ट करके मैं यहाँ पे ओके चैप्टर का चार्ट बना लेंगे, हाँ ओके, जो आपको चार्ट बुक में मिलेगा। अब ये चैप्टर का चार्ट बन गया कि फिर चार पांच चैप्टर कैसे कनेक्टेड है उसके लिए ये चार्ट बन जाता है, ये ओके रॉकेट व्यू मिल जाता है, ये चार्ट बन जाता है बड़ा वाला चार्ट। तो ये अगर वॉल पे लगाया तो आप ऐसा मत समझना कि ये सब नया है आपके लिए, क्योंकि हम तो ड्रॉ कर रहे हैं डेली बेसिस पे, और वही आपको वॉल पे बार बार देखने मिल जाए, कंटेंट मत पढ़ो लेकिन वो फ्लो देखने मिल जाए तो आप कनेक्टेड रहते हो सब्जेक्ट से। और फिर चार्ट बुक तो आप कहीं पे भी कैरी कर सकते हो, चार्ट बुक तो कहीं पे भी देख सकते हो। तो ये कंप्लीट फ्लो बना है। और नॉर्मली होता क्या है मैं आपको बताऊं क्या, बच्चे रेगुलर क्लास मेरे से कर लेते हैं या रेगुलर फैकल्टी से कर लेते हैं, और जब एग्जाम के दो महीने आते हैं तो यूट्यूब पे बहुत सारी फैकल्टीज आती आ जाती है उड़ते उड़ते रिवीजन करवाने, और वो क्या हो जाता है कि बच्चे रिवीजन बैच उनका कर लेते हैं और उनका कर लेते हैं, फिर अरे मज़ा आ गया, अरे दो दिन में हो गया, अरे एक दिन में हो गया, अरे बहुत मज़ा आ गया। भाई साहब पूरा रेगुलर दो तीन महीना हमने मेहनत की और कोई एक दो दिन में लेके उड़ा के लेके चले जाता है। ओके, प्यार दस साल हमने किया, ओके, और कोई दो महीने में उड़ा के लेके चले गया। ओके, तो यहाँ गड़बड़ क्या हो जाती है, और यहाँ उसको, और नॉर्मली एज अ स्टूडेंट आपको क्या लगता है, अरे रिविजन हो गया, दो दिन में करवा दिया, छोटी सी समरी नोट्स दे दी, अरे मज़ा आ गया। आपको तो स्टूडेंट वही अच्छा लगेगा। पर मेरे सब्जेक्ट में ओके यस, एक बस यहाँ पे सिंबॉलिक यूज कर रहा हूँ, हनुमान मैं आपको बनाऊंगा, यानी रेगुलर में डेप इन डेप्थ में स्टडी हम करेंगे, हनुमान भी मैं बनाऊंगा और एग्जाम के टाइम उड़ाना भी मैं सिखाऊंगा कि हाँ तू उड़ सकता है और ये रही रिवीजन, वो भी मैं करूंगा। ओके, तो यहाँ पे नहीं तो क्या हो जाता है, हनुमान हम बनाते हैं, उड़ाना कोई दूसरा बता देता है। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में ओके ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे ओके मैं एग्जाम तक आपका साथ नहीं छोड़ता हूँ, क्योंकि मेरे क्वेश्चन है कि डिजिटल बुक आपके पास होती है जिसमें आप वीडियो प्ले कर सकते हो, जिसे मैं जिनी बुक कहता हूँ, जब भी याद करो आप आ जाएंगे। रेगुलर मॉडल भी हम ले लेते हैं, वॉल चार्ट और चार्ट बुक भी हम यहाँ पे कवर कर लेते हैं। ओके, इस तरह से ओके यहाँ सब कुछ चीज़ें हमारी कवर हो जाती है। अरे भाई समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ओके, तो ये था रिगार्डिंग टू आपको स्टडी मटेरियल कैसे मिलेगा। वॉल चार्ट आपको तीन मिलेंगे, कस्टम्स का एक मिलेगा, और चार्ट बुक जो है सभी का मिला के आपको एक मिलेगा। पहले GST का आ जाएगा, बाद में कस्टम्स का आ जाएगा। अरे समझा है नहीं समझा, जो स्टूडेंट कनेक्टेड है कुछ तो बोलो नालायक हो। ओके, कुछ तो बोलो नालायक हो ना। ये था रिगार्डिंग टू स्टडी मटेरियल। अभी स्टडी मटेरियल सभी ब्रेक ब्रेक में आएगा, पहले ही बता दे रहा हूँ। आप मेरे Telegram ग्रुप से कनेक्टेड रहना, सब मटेरियल आने के बाद मैं यहाँ पे आपको बता दूंगा कि यस सारा मटेरियल कंप्लीट हो चुका है, ये सारा अपडेशंस में है। डन। चलिए अब बात करेंगे हम बेटा अमेंडमेंट्स की। सर अमेंडमेंट्स कैसे कवर होगी? मैं आपको ये बता दूं कि ये जो आ, कोर्स है आप मई एज वेल एज नवंबर 24 एग्जाम के लिए आप ले सकते हो, कोई आपको दिक्कत नहीं जाएगी, ठीक है। अब मई 24 अगर आपका एग्जाम होगा तो आपकी अमेंडमेंट 31 अक्टूबर 2023 तक की एप्लीकेबल होती है, तो वो तो मैं अभी कवर कर ही लो क्योंकि नोट्स बना रहा हूँ तो उसमें तो कवर हो ही जाएगी। अगर आपकी एग्जाम नवंबर में है तो थर्टी अप्रैल तक की अमेंडमेंट्स होती हैं, वो कोई ज़्यादा अमेंडमेंट्स नहीं होती है। नोटिफिकेशन सर्कुलर, क्योंकि फाइनेंस एक्ट 2023 तो आ गया, फाइनेंस एक्ट 2023 आ गया तो वो तो मैं अभी कवर करने वाला हूँ, जो आपको दोनों अटेम्प्ट में लगने वाला है मई और नवंबर में।
फिर अमेंडमेंट्स नवंबर के लिए क्या होती है, नोटिफिकेशन सर्कुलर जो अप टू थर्टीएथ अप्रैल तक की होती है, वो दो लेक्चर्स में हमारा कवर हो जाएगा। मतलब ये कि जिसका मई 24 अटेम्प्ट है उनको अमेंडमेंट्स अलग से करने की जरूरत नहीं, हमारे डिस्कशन में कवर हो जाएगी। और जिसका नवंबर अटेम्प्ट है ओके, तो वो केस में उनको दो लेक्चर एक्स्ट्रा एग्जाम के दो तीन ढाई महीने पहले मैं think GST think Vishal sir YouTube channel पे अपलोड कर लूँगा और वो बाद में दो एक्स्ट्रा लेक्चर देख ले। और जिनका नवंबर अटेम्प्ट है या आपके कोई फ्रेंड्स हो गए जिनका नवंबर अटेम्प्ट है तो वो ये ओके कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, ये तो हुआ regarding to exam oriented course से रिलेटेड। अब थोड़ा आगे डिस्कशन बढ़ाते हैं, ठीक है। हाँ सर, आपके डाउट्स कैसे सॉल्व हो गए? तो आपको वी स्मार्ट एकेडमी का ऐप है, Telegram ग्रुप में यह ऐप की लिंक आपको दे दी जाएगी, एज वेल एज जो अगर मोबाइल में आप देख रहे हो तो मोबाइल के ऐप में जहां आप लेक्चर्स देखोगे वहीं आपको क्वेश्चन आंसर का थंबनेल मिल जाता है, वहां आप अपने डाउट्स पूछे। डाउट्स व्हाट्सएप पे मैं एंटरटेन नहीं करता हूँ, आइदर आप ऐप में पूछो, मेरी पूरी टीम कनेक्टेड है, ओके। और जब मैं जूम में आऊँगा या हमारे Telegram पे तो वहाँ डाउट्स ठीक है, मैं टाइम मिला वैसे एंटरटेन कर लूँगा, जूम में एंटरटेन कर लूँगा, लेकिन आपको डाउट्स ऐप में ही पूछने पड़ेंगे क्योंकि मेरी ओके पूरी GST research टीम उससे कनेक्टेड है और मैं भी उससे कनेक्टेड हूँ। मैं प्रायोरिटी इसको दूंगा, बाद में बाकी जगह की प्रायोरिटी आपको मिलेगी। इसलिए doubt V smart official okay एक ऐप है जिसमें आप इंस्टॉल करोगे तो लेक्चर भी देख सकते हो, ओके, और उसमें ही क्वेश्चन आंसर आपको पूछने पड़ेंगे, ठीक है। पर नो डाउट वीकली एक बार मैं जूम से आपसे कनेक्टेड रहूंगा जिसमें आपको डाउट पूछते रहूंगा। दूसरा, हमारा ऐप और सारा इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर iOS में नहीं है, ये एंड्रॉयड बेस है। जिसके पास भी iOS वगैरह होगा तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि वो लैपटॉप या टैब एंड्रॉयड बेस ले ले, ओके, iOS में नहीं मिलेगा, ठीक है। और मेरा क्या किसी का मतलब अभी इंडिया में बहुत कम ऐसी फैकल्टी जो iOS, क्योंकि iOS में बहुत सारे अपडेट्स आते रहते हैं और उसके हिसाब से इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर चेंज करना मुश्किल हो जाता है। उसके बाद में यस, Telegram ग्रुप, ये आपको मस्ट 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 ज्वाइन करना है, ओके, जिसका लॉगिन, जिसके Telegram ग्रुप की लिंक जो है लॉगिन में आपको मिलेगी। भाई मैं इतना मस्ट मस्ट क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जो भी आपका और मेरा कनेक्शन रहेगा इस ग्रुप के थ्रू रहेगा, ओके। ये हमारा सोल है, ये आत्मा है और इस आत्मा से ही हम जुड़ेंगे, ओके। जो जो भी मैं कंटिन्यूस नोट्स रिलेटेड अपडेट्स दूँ, ओके, आपके लॉगिन में पीडीएफ डाल दिया उसकी अपडेट्स दूँ, या जो भी है, ये Telegram ग्रुप से ही होगा। इसलिए आपको ये Telegram ग्रुप में must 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 join होना है, ओके। ये समझ में आया। उसके बाद में यस, मेरे Instagram से भी आप कनेक्टेड रहना, ओके, मेरे Instagram से भी आप कनेक्टेड रहना। जो Instagram है मेरा C A underscore Vishal underscore Bhattad, अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो कर लो, क्योंकि इस पर भी मेरी कंटिन्यूस अपडेट्स आती रहती है। तो ये देखा बेटा हमने यहाँ पे कि हमारे सेशंस कैसे हो गए, क्या हो गए, ठीक है। और अब आपके जो भी डाउट्स हो गए, जैसे कुछ डाउट्स स्टूडेंट ने पूछे, हाँ लेक्चर के टाइमिंग मैंने बता दिया कब अपलोड हो गए।
आ, क्लास में आपको कुछ लिखना है क्या? अब देखो मैं आपको कहूँ कि बहुत सी बार क्लास में मैं डायग्राम्स निकालते रहता हूँ। अब वो डायग्राम्स कॉन्सेप्ट समझने के लिए इंपॉर्टेंट होती है, एग्जाम में ऐसी कोई इंपॉर्टेंट नहीं होती है। तो डायग्राम्स आप मेरे साथ लिखते रहो तो अच्छी बात है। तो आपको अपनी एक नोटबुक रखना है जिसमें आपको चार्ट्स तो ड्रॉ करने ही है। एक रफ नोटबुक की जो मैं लिखूँ वो आपको एक्स्ट्रा रखना है, डायरी वगैरह जो मैं लिखूँ आप भी लिख रहे हो मेरे साथ, ओके, तो वो आपके लिए डेफिनेटली ओके क्लास में एक्टिव रहने के लिए हेल्प करेगी। लेकिन जो क्लास में मैं मेन मेन चार्ट्स लिखूंगा उसका हैंड रिटन चार्ट जो रहेगा, जो आपको एज ए होमवर्क कंप्लीट करना है, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया, पर चैप्टर खत्म होते ही वो सारे चार्ट जो मैंने यहाँ लिखे हैं आपके लॉगिन में हैंड रिटन कॉपी पीडीएफ की मैं आपको दे दूंगा। पर मेरे इस पर डिपेंड मत रहना, क्योंकि पहले आपने एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स लगाया है, आपको मेरे साथ अपनी एनर्जी मैच करनी पड़ेगी, तो ये कोर्स बड़ा अच्छे से हमारा हो सकता है, ये कोर्स अच्छे से हमारा हो सकता है। इसलिए मैं कह सकता हूँ कि आप डेली ड्रॉ करो, मेरे तो ठीक है, मैं वो आपको फैसिलिटी दे रहा हूँ, कोई जेन्युइन केस में आपका मिस हो जाए तो आपके पास वो चार्ट रहना जरूरी है, मोबाइल में इधर उधर मिसप्लेस ना हो जाए। इसलिए चैप्टर खत्म होते ही जितने भी चार्ट्स मैंने आपको ड्रॉ करने हैं वो स्क्रीन वाले सारे शॉर्ट स्क्रीनशॉट लेके एक पीडीएफ बना लूंगा और आपके लॉगिन में मैं दे दूंगा। पर प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, उसके ऊपर डिपेंड मत रहना। ओके, उसकी पीडीएफ कॉपी आपको मिल जाएगी और ये सारी पीडीएफ की एक्सेस वगैरह आपके लॉगिन में आपको मिल जाएगी। अब लॉगिन कैसे एक्सेस करना मैं आपको बताऊंगा। ओके, Telegram ग्रुप आपके सारे लॉगिन में मिल जाएंगे। अब बेटा जो ओके, फिर हम आपके लॉगिन में जाएंगे। चलिए मैं आपको बता दूंगा आपका लॉगिन आप कैसे एक्सेस करोगे। ठीक है, आप vsmartacademy.com पे आओगे। अगर आपने कोई दूसरा क्लास भी लगाया होगा, ओके, तो सॉरी दूसरा uh, दूसरा वेबसाइट से आपने बाय किया होगा, ओके, अगर आपने दूसरे दो कोई हमारे एसोसिएटेड पार्टनर्स या सेंटर्स, ओके, वहां से आपने बाय किया होगा, तभी आपको हमारे वेबसाइट पे आके अपना लॉगिन क्रिएट करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ लॉगिन में जाना है। लॉगिन में जाने के बाद आपको जो आपका मेल आईडी है, परचेस करते वक्त जो मेल आईडी था वो मेल आईडी आपको पुट करना है यहाँ पे। और ओके, अगर आपने वी स्मार्ट से ही परचेस किया होगा, अगर वी स्मार्ट से ही परचेस किया होगा तो आपका ऑलरेडी लॉगिन क्रिएटेड है, लेकिन आपने अदर पोर्टल से परचेस किया होगा, बाय किया होगा ये कोर्स, तो आपको रीसेट हियर करना पड़ेगा और रीसेट हियर करते ही आप अपने लॉगिन में चले जाओगे। ये आपका लॉगिन एक्सेस होगा। ओके, जैसे ही लॉगिन एक्सेस होगा और ये जो क्लास आपने परचेस किया ये आपको यहाँ दिख जाएगा। ओके, आपने हमारे से परचेस किया होगा या फिर अदर पोर्टल से परचेस किया और अपना पासवर्ड यहाँ रीसेट किया, तो आपको यहाँ पासवर्ड रीसेट करना ही पड़ेगा। ओके, तो ये जो है यहाँ पे ओके आने के बाद समझ लो एग्जांपल लेता हूँ, ये कोर्स है। ये कोर्स में आपका कोर्स एक्टिवेशन डिटेल्स आपको, सॉरी मैं लॉग इन हो रहा हूँ वापस।
समझ लो ये कोर्स है और कोर्स एक्टिवेशन डिटेल्स जो है, ओके, यहाँ पे अब ये कोर्स एक्टिवेशन, आप कोर्स एक्टिवेशन में जब जाओगे तो कोर्स एक्टिवेशन में जाने के बाद आपको ओके जो प्लेयर में लेक्चर देखना है वो प्लेयर का सेटअप ट्यूटोरियल यहाँ मिल जाएगा। ओके, उसके बाद में प्लेयर सेटअप फाइल यहाँ मिल जाएगी। एक्टिवेशन की आप यहाँ से ही जनरेट कर सकते हो। उसके बाद में वीडियो की डाउनलोड लिंक, मतलब जो वीडियो मैं अपलोड करूँगा वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी और आपके प्लेयर में भी रहती है। ओके, वो सारा लेक्चर वाइज शेड्यूल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, स्टडी ग्रुप, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये स्टडी ग्रुप आपको ज्वाइन करना है क्योंकि Telegram लिंक यहाँ पे आपको मिलेगी आपके बैच की। तो जो Telegram लिंक आपको यहाँ पे आपके बैच की मिलेगी, यहाँ से आपको कनेक्ट होना है, ज्वाइन होना है। ओके, तो ये था रिगार्डिंग टू बेटा यहाँ पे जैसे course activation, course content. Course content में आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी। ये जो कोर्स मटेरियल है, ये कोर्स मटेरियल में आपको क्या क्या दिया जाएगा? कोर्स मटेरियल में जब तक आपको फिजिकल नोट्स नहीं आती है तब तक चैप्टर के पीडीएफ आपको दिएंगे जो आपको प्रिंट आउट लेना है। सेम फॉर क्वेश्चन क्वेश्चनर भी अपडेशन में है। अगर क्वेश्चनर फिजिकल कॉपी आने को टाइम लगता है तो ये आपको इसमें दे दिए जाएंगे। एमसीक्यू बुक आपको इसके अंदर दे दी जाएगी। डिजिटल बुक की लॉगिन आपको इसके अंदर दे दिया जाएगा। टेस्ट पेपर इसमें अपलोड कर दिए जाएंगे, टेस्ट पेपर इसमें अपलोड कर दिए जाएंगे। सब कुछ जो डेटा मैं आपको देने वाला हूँ, हैंड रिटन नोट्स वो भी इसमें अपलोड कर दिए जाएंगे, डिजिटल जिनी बुक वो भी इसमें अपलोड कर दी जाएगी। जो जो भी मैंने आपको प्रोवाइड करने का कमिटमेंट किया है वो सब आपको आपके कोर्स मटेरियल में मिल जाएगा। और इसमें स्टडी ग्रुप मतलब वही हमारा Telegram, आप वहां से ज्वाइन करें, यहाँ से ज्वाइन करें, आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। तो लॉगिन आपका क्रिएट करना मस्ट है, आपको कॉल करने की भी जरूरत नहीं है। सब कुछ एक्टिवेशन, एक्टिवेशन की सब कुछ आपका इसमें मिल जाता है। उसके बाद भी कोई दिक्कत जाती है तो आप कस्टमर केयर पे कॉल कर सकते हो। चलिए ओके, ये हमने यहाँ पे लॉगिन के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब आपका सवाल होगा कि सर क्लास जो है वीकली, वीकली आपको यहाँ पे पांच क्लास मिलेगी। मैं पहले ही कह रहा हूँ वीकली आपको पांच क्लास मिलेगी। इस तरह से प्लानिंग करना है। अराउंड 54-55 क्लासेस होगी। एक दिन हमारा टेस्ट होगा और वो टेस्ट का डिस्कशन किया जाएगा। तो एक दिन मैंने टेस्ट और टेस्ट के डिस्कशन के लिए रखा है और पांच दिन आपको क्लासेस मिलते जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों मैं यहाँ पे <clears throat> हाँ, अब आप <clears throat> अब मैं बता दूं, पहले हम GST से स्टार्ट करेंगे और कस्टम्स हम बाद में लेंगे। फिर से कह रहा हूं, पहले हम GST से स्टार्ट करेंगे और कस्टम्स बाद में लेंगे। अब आपका एक सवाल होगा कि सर टेस्ट जो है वो टेस्ट आ, कैसे? तो मैं आपको टेस्ट की एक ट्रेनिंग दूंगा। एक ऐप है जिसमें आपको टेस्ट पेपर अपलोड करना है।
आपको मैं टेस्ट जिस दिन हूँ उस दिन के बाद दो दिन या तीन दिन का टाइम देना हो और वो तीन दिन में आपको अपलोड करना है, तो आपके टेस्ट पेपर वेरीफाई भी हो गया। वेरीफाई मैं नहीं करूँगा, वेरीफाई जो है एक सेपरेट यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट की टीम है, ओके, जो मैंने हायर की है, वो वेरीफाई करेंगे, उनके डिसीजंस फाइनल रहेंगे। पर ओके, जो वेरीफाई होगा वो हम जूम सेशन में डिस्कस करेंगे। हो सकता है कि उनके वेरिफिकेशन में गलती हो जाए, मेरे से मैंने जो कहूँगा, मैं जो डिस्कशन में कहूँगा वही फाइनल रहेगा। अगर उनकी गलती हो जाए तो उनको माफ़ कर देना, गलती नहीं होगी, ओके, अच्छी टीम है क्योंकि आंसर शीट भी मेरे से जाएगी, पर गलती हो जाएगी तो उनको माफ़ कर देना, लेकिन मैं जो कहूँगा वो फाइनल रहेगा। Is it clear? Okay, lecture okay, देखो अब अभी कुछ बच्चे लेट ज्वाइन हुए हैं, फिर से वो सवाल मत पूछो। ओके, मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि लेक्चर सवा दो से ढाई घंटे का होगा। अगर जो बच्चे ज्वाइन हुए हैं तो ये यूट्यूब पे वीडियो है, आप पहले से कनेक्ट हो जाओ तो आपको सारे आंसर मिल जाएंगे। बीच में से ज्वाइन हो रहे हो और वही आंसर क्वेश्चन पूछ रहे हो, सही बात नहीं है, ठीक है। तो ये हुआ रिगार्डिंग टू यहाँ पे <clears throat> कि ये हमारे एग्जाम ओरिएंटेड सेशंस कैसे हो गए। चलिए ओके, अब एक सवाल ये है कि अब मैं जो बात करना चाहता हूँ सीरियस मोड पे समझो। देखो मैं नोट्स निकाल रहा हूँ, नोट्स निकालने के बाद मैं रेगुलर क्लास ले रहा हूँ, आपके सेम डे क्लास में यहाँ पे ओके रिकॉर्ड कर रहा हूँ। हो सकता है कि नोट्स निकालने लेट हो जाए तो थोड़े बहुत लेक्चर भी लेट हो जाए, प्लीज़ कोऑपरेट करना अगर लेक्चर लेट हुए तो। वैसे तो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि वीकली आपको पाँच लेक्चर्स दूँ, ओके, पर लेक्चर्स लेट हुए तो प्लीज़ कोऑपरेट करना। दूसरी बात, दिवाली की यहाँ पे छुट्टी आएगी और वो दिवाली की छुट्टी जो है मैं okay seven to eight days India के बाहर जा रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको पहले ही कह रहा हूँ, इसलिए ओके जो अभी दिवाली में यहाँ पे तो सेवन टू एट डेज मैं बाहर जा रहा हूँ। पूरी कोशिश करूँगा कि वो लेक्चर्स रिकॉर्ड करके जाऊँ, लेकिन तब तक मेरी नोट्स भी बननी चाहिए क्योंकि साथ साथ में मैं नोट्स बना रहा हूँ। अगर नोट्स बन गई तो मैं अर्ली रिकॉर्ड करके जाऊँगा, ओके, या ओके मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं जहाँ भी बाहर जाऊँ, मेरा मूविंग स्टूडियो मैं रेडी कर रहा हूँ, वहाँ अगर मैं कर पाया रिकॉर्ड करके तो वहाँ से प्रोवाइड करूँगा। लेकिन हो सकता है कि इन बिटवीन तीन चार दिनों का गैप आए, ओके, स्पेशली दिवाली दिवाली पीरियड में, तब भी आपको भी छुट्टी चाहिए, ओके। अब आप ये सोचोगे कि टेंटेटिवली कोर्स खत्म कब होगा। अप्रोक्सीमेटली ढाई घंटे के हिसाब से अगर हम चले तो हमें ओके 55 के पास सेशंस लगेंगे, जिसमें वीकली आपके पांच सेशंस आएंगे और बीच में चार पाँच दिन का गैप आ सकता है। तो इसके हिसाब से आप जो है यहाँ पे ओके प्लानिंग कर लीजिएगा। हाँ, अगर मेरे से हो पाया तो मैं छः लेक्चर्स भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अगर मेरे से हो पाया, रिकॉर्डिंग हो पाई तो वीकली छः लेक्चर्स भी आ जाएंगे, पर मैं कमिटेड हूँ पाँच सेशंस के लिए, ओके। तो अकॉर्डिंगली आप अपने कैलकुलेशन कीजिएगा। पर मैं आपको ये कहूँगा कि यस, यहाँ पे अगर आप ऐसे डे टू डे कैलकुलेशन कर रहे हो कि भाई अभी लगा लिया, ओके सर ने बोला और सर ने बोला तो हमारा इतने दिन में ख़त्म हो जाएगा, नहीं। ओके, पांच सेशन के हिसाब से आपको कैलकुलेट करना है और लगाना है। ओके, पर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द जितना हो सके मैं आपका सिलेबस कंप्लीट कर दूं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें, ओके, यहाँ पे देखो बेटा, फर्स्ट टाइम मैं ये 135 आवर्स का एग्जाम ओरिएंटेड रेगुलर कोर्स ले रहा हूँ। मेरा 22 इयर्स का एक्सपीरियंस है। हाँ, तो आ, यहाँ पे फर्स्ट टाइम जो है मैं आ, यहाँ <clears throat> ये 135 आवर्स का क्लास ले रहा हूँ। 22 इयर्स का एक्सपीरियंस है, पर आपका देखने का तरीका मेरे तरफ ये होगा कि नो डाउट आप एक सीनियर फैकल्टी के पास क्लास लगा रहे हो तो एक्सपेक्टेशन ये होता है कि ये सीनियर फैकल्टी जो है, जो भी मैं बात कर रहा हूँ पूरे ट्रांसपेरेंसी और पूरे यहाँ पे आपका ओके जो बात करूँगा पूरे जो फ्रैंकली है, ऑनेस्टली है, वो आपसे बात करना चाहता हूँ। आपका एक्सपेक्टेशन होता है मेरे से कि भाई ये फैकल्टी से हमें अच्छा नॉलेज मिलेगा। हाँ, कोई अभी पढ़ाना चालू करे, नया नया बंदा है, ओके, तो वो क्या है, पॉइंट वाइज मैनर में आपको एक लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, चौथी लाइन पढ़ा देगा, सिलेबस को ख़त्म कर देगा। पर जब आपने मेरे पास क्लास लगाया तो ये ट्रस्ट आपका होता है कि भाई सर का नॉलेज हमें हेल्प करे। इसलिए मेरे लिए भी बड़ा चैलेंजिंग है, क्योंकि जब नॉलेज ज़्यादा हो जाता है तो कम आवर्स में उस नॉलेज को कैसे फिट करना ये भी चैलेंजिंग हो जाता है। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि 135 आवर्स में इसको ख़त्म करूँ, लेकिन अगर पाँच छः घंटे कम ज़्यादा लगे तो बेटा नॉलेज इंपॉर्टेंट है और एग्ज़ाम में पास होना इंपॉर्टेंट है। न्यू स्कीम में सेकंड ग्रुप में दो सब्जेक्ट है भाई, डीटी और IDT, बाकी तो मल्टी डिसिप्लिन है। अब दो सब्जेक्ट में पेपर कितना टफ पूछेंगे, क्या पूछेंगे, आई डोंट नो। तो मुझे तो आपको नॉलेज पूरा देना है, तो पाँच छः घंटे इधर उधर हुए तो उस बात को आप कंसिडर कर लेना। ओके, आप भी मैच्योर्ड हो, आप अपने ज़िंदगी के साथ नहीं खेलोगे और मैं तो बिल्कुल भी आपके साथ नहीं खेलूंगा। मैं पूरा नॉलेज आपके साथ दूंगा जो रिक्वायर्ड है। ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स है और एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स में जितना रिक्वायर्ड है। हाँ, जिसको अगर यहाँ पे इन डेप्थ रेगुलर कोर्स लगाना है तो वो रेगुलर कोर्स लगाए। हाँ, दूसरी बात, अगर किसी को ये स्पीड में लगे तो मैं उसको पूरी यहाँ पे फैसिलिटी दूंगा कि वो रेगुलर कोर्स में कन्वर्ट हो, क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स में ओके एवरेज स्पीड तो रहेगी। अगर किसी को ऐसा लगे तो मैं उनको बोल दूंगा कि आप कन्वर्ट हो जाए, पर यहाँ अप्रोच यही रखना कि मेरे साथ आपको पढ़ना है तो ये कोर्स बहुत सक्सेसफुली कंप्लीट हो सकता है। नाउ ये हमने यहाँ पे देखा रिगार्डिंग टू जहाँ तक है एग्ज़ाम ओरिएंटेड कोर्स हमारा कैसे होगा। चलो एक लास्ट बात आपके साथ शेयर कर दूंगा।
रेगुलर कोर्स में कस्टम्स जो है मुझे अराउंड यहाँ पे 44 आवर्स लगे हैं। रेगुलर कोर्स में कस्टम्स मैंने कंप्लीट कर लिया और 44 आवर्स लगे हैं। लेकिन आपका एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स जो मैं डिज़ाइन करूँगा, जिसमें मैंने आपको कहा कि 30 टू 35 आवर्स में हम कस्टम खत्म करेंगे, ओके, वहाँ गैप रहेगा 10-15 घंटे का। अब वो तो मैं आपको अलग से लेने वाला हूँ कस्टम के सेशन, लेकिन कोई स्टूडेंट अगर अपना टाइम यूटिलाइज करना चाहता है, जैसे मैं आपको GST के 5 लेक्चर्स दे रहा हूँ और उसके वीकली बाकी 2 कवर करने हैं, दिवाली के पीरियड में कवर करना है, और उनको रेगुलर सेशन का ही कस्टम्स चाहिए जिसमें आवर्स ज़्यादा है, ओके, रेगुलर सेशन का कस्टम चाहिए क्योंकि वो इफेक्टिवली यूटिलाइज करना चाहते हैं, तो बॉस मैं तो ओपन हूँ। ओके, आपको अगर कस्टम चाहिए तो मैं कल आपको Telegram ग्रुप में गूगल इसके गूगल लिंक का फॉर्म दे दूंगा, वो आप फिलअप कर दो, जिसमें आप डिमांड कर लो। ओके, आप कॉल नहीं करोगे, मैं आपको फॉर्म दूंगा, हमारे Telegram ग्रुप में आएगा, ओके, जिसमें आप फिल कर दो कि मुझे रेगुलर कस्टम्स के लेक्चर चाहिए, तो फिर मैं रेगुलर कस्टम्स के लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो बाद में आपको ये देखने की जरूरत नहीं क्योंकि नोट्स तो सेम है, तो आप रेगुलर कर लो, आप अपना टाइम सेव कर सकते हो, आपका डिसीजन आप ले सकते हो। ये लास्ट वाली बात समझिए कि आपको तो आपका जो दो आप वीकली 2 दिन का टाइम है, या फिर आपका जो दिवाली पीरियड का टाइम है, या फिर आप एक दिन में 2 लेक्चर करना चाहते हो, तो फिर वो जो 10-12 घंटे का गैप है उतना आपके लिए ईजी, क्योंकि आपका अर्ली हो जाएगा और सिलेबस पहले कंप्लीट हो जाएगा, तो वो ऑप्शन आप एग्जीक्यूट कर सकते हो, पर उसमें आवर ज़्यादा है। और कि यहाँ पे जैसा मैंने कहा 10-15 घंटे, तो आप जो है वो रेगुलर का मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। ये लास्ट वाली बात समझ में आई क्या आप सभी को? यस और नो? और मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है, रेगुलर वाला कस्टम उठा लो, आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। रेगुलर वाला कस्टम उठा लो, ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। आप फटाफट फटाफट सिलेबस ख़त्म कर सकते हो और कस्टम भी बुक मैं आपको डिस्पैच करवा दूंगा, ठीक है। तो बस मुझे आज का लेक्चर 00 ये आपको इंट्रोडक्शन देना था। सेशन हमारा कल से अपलोड होते जाएगा और कल से अप, जो सेशन अपलोड होगा तो आप वो देख सकते हो। डन, यस और नो? समझ में आई बात? और आपके कोई डाउट्स हो गए तो बताइए, आपके कोई डाउट्स हो गए तो बताइए। यस, कोई डाउट्स हो गए तो बताइए। हाँ, टेस्ट तो ऐप पे होगा, उसका कैसे होगा क्या होगा मैं आपको सब डिटेल्स Telegram ग्रुप में डालूंगा। सारी बातें क्लियर होगी सभी को? हाँ हाँ, कलर बुक से पढ़ने से अलग ही एक्सपीरियंस होता है। यस डेफिनेटली।
GST की बुक डिस्पैच हो गई है कस्टम्स, और उसकी भी डिस्पैच हो जाएगी। और मैं आपको ये कह दूं कि आने में टाइम लगेगा, तब तक पीडीएफ आपके लॉगिन में कल अपलोड कर दूंगा। आपके लॉगिन में अपलोड करने के बाद आपने उसकी प्रिंट आउट ले लेना है और time to time Telegram group से कनेक्टेड रहना है। बोर्ड नोट्स चैप्टर होने के बाद आपके लॉगिन में अपलोड होगी। जो भी बोर्ड नोट्स होगी तो आपके लॉगिन में वो चैप्टर होने के बाद जितना भी मैं, मैं यहाँ पे मेन मेन जो चीज़ें हैं चार्ट्स की वो सब ओके पीडीएफ बना के आपके लॉगिन में अपलोड कर दूंगा। अगर कोई टेक्निकल डाउट रहेगा तो आप Telegram ग्रुप में ओपन करूंगा, पर Telegram ग्रुप में आप फालतू डिस्कशन नहीं करोगे। सब्जेक्ट से रिलेटेड और डाउट से रिलेटेड डिस्कशन होगा। अननेसेसरी भाई दूसरा ग्रुप बनाए इसको ज्वाइन करो, ये ग्रुप बनाए वो, ये सब मार्केटिंग के रास्ते हैं। और कि दूसरा कोई मार्केटिंग करना चाहता है, इसलिए मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि फालतू चीज़ें Telegram में डिस्कस नहीं होगी। सब्जेक्ट के डाउट और आपके कोई जेन्युइन इश्यू हो गए तो वही Telegram में डिस्कस किया जाएगा। ओके, और जूम लिंक जो भी हमारा कनेक्शन है अब सब Telegram ग्रुप से ही होगा। जो भी हमारा कनेक्शन है Telegram ग्रुप से ही होगा, ठीक है। कस्टम्स के रेगुलर लेक्चर की एडिशनल फीस नहीं रहेगी। ओके, मैं वो कस्टम्स के रेगुलर लेक्चर जो है आपको प्रोवाइड कर दूंगा, उसकी कोई एडिशनल फीस नहीं रहेगी। हाँ, आपको कन्वर्ट करना है तो एडिशनल फीस रहेगी, आपको कन्वर्ट करना है तो एडिशनल फीस रहेगी। आ जाएगा बेटा, GST बुक भी आ जाएगा, डोंट वरी। पाँच छः दिन में, अभी कल तो डिस्पैच किया मैंने GST बुक, कल तो नोट्स बनी मेरी पूरी। डन, यस और नो? चलिए, तो आज का सेशन यहीं एंड करते हैं। ये जो वीडियो मैक्सिमम आपके हर फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है जिसको एग्जाम ओरिएंटेड बैच लगाना है। तभी मैं फिर लास्ट में ये सजेस्ट करूँगा कि आपके पास टाइम की कमी है, आपका GST अच्छे से हुआ है ऑफिस में या इंटर लेवल पे, तो एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स आपके लिए फिट है। अदरवाइज आप अपने आप को रेगुलर कोर्स में कन्वर्ट कर सकते हो। उसके लिए आप हमारे कस्टमर केयर का कॉल कर सकते हो। ओके, ऑल द बेस्ट। मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट सैटरडे या संडे टाइम में बता दूंगा in Zoom meet. Thank you, thank you so much.